गिरी जाइनती को आउसर मा स्वारेशत कविता हरू प्रस्तुत गरनू पढ़नी हो तरह मौ मेरो स्वारेशत कविता प्रस्तुत न गरे रहा एउटा अईले बर्तमान काल मा बिश्व भरी नहीं जुन एउटा घटना घटी रहेको छा समस्य आई परेको छा त्योहो नारी हरू माती उत्पिडन बलातकार पत्तीक दिन हमिले देखने गर चाँ समचार पत्रमा टेलिविजिन मा यसता पिडित नारी हरू कती जाना आपनो इज़त को डर ले बित्रे बस्षन तर एक जाना नारी जसले आपुलाई नियाईलाई मा नियाई मांगना कलन निम्ती आए रहू नियाई दीश्टाई भन्ने गर्षन अनि आपनो स्वाभी मान लाई राखे रा द्रीर संकल पर लिये रा बास ने प्रयास गर चिन संकल पर ले चिन यो कविता हो आदर नियाई सर डॉक्टर जस्यों जन प्यासी को जो मैं ले रेडियो मा पनी गरी सके किछू अनि यसले आईले बश्विक समस्या भहेको छा नारियर माधी प्रत्तिक दिनने बलातकार हुँँचा हमीले सुनी रहेका चों देखी रहेका चों अनि मलाई साथ दिन हो दैशा भाई मुकंदमनी थापा जिवले वहां नियाई दिशको ओता भुविकामा हुण चफों रौट अनि ने अभी ने गर्ट देखाँंते मुआ पने एव अभी ने कलाकार भह कोले अभीनेगर देखाँनों पने तरह यहां सानों यो ठाउमा संभवना भेरा मा सर अभीनेगर यहां रही हारो समक्ष प्रस्तूत करने प्रहास करने चुछ अनि यहां ने मलाए सारंगी में साथ दिन उदेशा देव भिशकर में जीवले रहार प्रति आभार व्यक्त गर्देई मा आपनो कवी ता वाचन गर सुनाओ देचु यू एउटा प्रिष्ट भुमियस्तो चा एउटा नियायले को कोठा जस्मा नियायदीश बस्टे को चा अनि एउटा पिरीत महिला को आपनो आर्त्रनाथ सुने रहे को चा रहाजूर अरुसमक्षा प्रस्तुच्छा मा फेरी फड़के राउनेशु कवी डाक्टर जस्यों जन्प्यासी स्रीमा नियायदेश यू मईला नाली मा अफालिये को भूल एउटा लोगने मांचेले नस्विकारे को भूल देखाऊना अश्या बने रहाँ मेरो सर्वांग में लागे का नाना थरीका शूल यू मईला नाली मा अफालिये को भूल एउटा लोगने मांचेले नस्विकारे को भूल देखाऊना अश्या बने रहाँ मेरो सर्वांग में लागे का नाना थरीका शूल सुनावणां कसम खायरा पश्पतिनात को से तो सत्य यो न्याले मा आय कीचु बनम तिम्रू किस भन्नु खाले नूनको निंती मात्र होय نम काले नूनको निंती मात्र होय नम या तर मेरो करता बिले मैं हो न्याई रा न्याई को बयान सुलू कालो अंध्यारो ने ढाके को कुरा अरुबाट उजे नलू सत्य निकालू तेसे ने भन्ड सक्छाओ तेमी केज तिम्र भन्डो यो कस्तो कप्टाचरन हो श्रीमा न्याएदिश जहा नारी लाई दिनमा प्रकृती को अर्चन गरे रा रात्मा स्वार्थपुर्ती को साधन चमजन चन जहा नारी लाई दिनमा प्रकृती को अर्चन गरे रा रात्मा स्वार्थपुर्ती को साधन चमजन चन जहा नारी लई पुझालों मा जीवन को खानी सुलाए रा अध्यारों मा जीवन को खरानी बनावच। पिऊना चाहे को देखे कीचु नारी लई तीरखा मेटाउना पानी समझे रा बलाकार गर्णा लागे को देखे कीचु यूश चाहर मा सीतालाई शत्रुगन भरत मी ले रा लुटना लागे को देखे कि चुद्रवपति लाई देरेई गल्ली हरुमा पांडव संतान ले दाउ छोपे रा स्रीमान्याइदेश प्रकृती जस्ती नारी ले संद शिल्ता को पाठ पढदा पढदा धरेणी जस्ती नारी ले देर्जय को पाठ सिखता सिखता अब यो अवस्था मा पुगे किछू कि जो संशिल्ता बेहत भये कोचा जो धर्य शिमाहीन भये कोचा प्रक्रिती जस्ती नारी ले संशिल्ता को पाठ पढ़दा पढ़दा धर्यनी जस्ती नारी ले धर्य को पाठ सिक्दा सिक्दा अब यो अवस्था मा पूगे की चुकी जो सांशिल्ता बेहत भएको चा जो धर्श शिमाहीन भएको चा देखे को कुरा सुनेयर मात्र मता पले बिश्वस्त पार न सकती न तरह आफ़े ले भोगे की आफ़े ले साना न सके की नियती को या समाज को कुर्रा को गहीरो दागरो देखाऊना चांचो स्रीमा नियादेश महिले मेरो प्रेमी नामधारी योग को माया को कोशिली मुट्टो को संदुक मा लुखाएरा राखे की थे मैं ले मेरो प्रेम मी नामधारी युवक को माया को कोशिली मुटो को संदोक मा लुखाएरा राखे कि थे अनि बुने पसी देरे भविश्य का रमाईला जाल हरू मैं ले सिउधों मा सिंदूर को अस्ताक्ष थापे कि थे देरे उठे बादल हरू चंग आकाश ढाकना लाई देरे हासे फूल रकाडा हरू के वल हिर्देरी जावना लाई देरे उठे बादल हरू चंग आकाश ढाकना लाई देरे हासे फूल रकाडा हरू के वल हिर्देरी जावना लाई श्री मान नयदिश एक दिन एक दिन पिहानी को उजालो देखे रहा एउटा सुखत स्थी भी पाचे रहा रात को शुन्यतामा एउटा रहर को उद्ध गाटन करें श्री मान नयदिश आज मैले कसे को पेट बोगी की हल्ला भी जीदो चाँ धोभी को जुटू गुरो गही लेटा सुन्ने मेरो राम आज माले बहिस्कारगरी बासना चाहन चाँ मेरो जिवन देखे कही ले अस्ताओं नीना बनने गाव आज मलाई पहिस्गार गरी बासन चाहांच शायद गुलाफ फक्रे पची सही पत्री को महत्व घटे रजांच यसे ले यसे ले मेरो कुमारित्व को अभारन कारी सदेई मलाई ओहिली एक फुल की खाम बन्च ओहिली एक फुल की खाम बन्च नियाई दिस्मोदे तेशो भे भन तिमी के गर्रा चाहांच यूत तिम्रो मात्रल सत्यभो बताओ नाम टूंगो तेश्वार्थी अपराधी को हो तेशला आई कायल गर्रेच थे सिसले जाहे को ओदेशे की ओँ चाहांदीनमस्री मान नदेशा केही करनव जीऊदइनि कुये को लाश करनव मेरो लोगने मान से को पवरुष्था प्रदर्शन करनव चाहे दिनमा सत्य को लावा लशकर लाए रहू मेरो मृत प्राय पति लाए निर्लत सपारना लगना काम बासना को स्वार्थ लिप्सा मात्र बोके रहू मांचे को मेरो मांचे लाए आपनो रगत को तिरस्कार गरे रहू आफ्रों रगत को तिर्यस्कार गरे रहा नवजात को बहुष्चे लाई बाटों देखाऊ न अलमली एको मेरा मांचे लाई एक दिन एक दिन एउटा जीवन को अर्थ बुजाऊंडा लाई मल लेखना ला आएके चुँ एउटा काग स्रक्षित राखना लाई स्रीमा नियादेश विश्वास मेरो गर्वावाट जन्मने शीशू लिंकन गांधी रा लेनिन हुने चाहिना विश्वास मेरो गर्वावाट जन्मने शीशू लिंकन गांधी रा लेनिन हुने चाहिना तारा मत्यसला किनी हरे कसी दानता पड़ाऊने शू यो कप्टाचरन, यो ब्यविचार, यो स्वार्थ ग्रस्त समाज को मान्चित्र पड़ाए रा, स्थीती वातावरन गुजाए रा नया साथ सीमा रेखारू कोर्न लाउनेचु मानोताको संहार गर्न लाउनेचु सिंतालाई बलातकार गर्ने भरत छत्रुगन को निर्मूल पार्न लाउनेचु द्रवपती राए लुटन खोजने पंडव संतान को अनि निमिठ्टन पार्न लाउनेचु आफने अपमान गरने नारी संहकेवल भोग को खेल खेलने सदाचार को मुखंड लाए रहासने समाज का कीरा हरू देश का द्रोही हरू मानवता का शिकारी हरू को स्रीमान ने देश लिबर्टी को पुल्टो सलकाए रहा मेरो यो गर्वको शिशुले जब यस्ता दुराचार ब्रस्टाचार अन्याई अप्राद्र अत्याचार ले गनाउन लागे का बस्ती गल्ली रश्चार रू कुह न लागे का मानचे र मानवतार रू खाक पादेश तब अमा फेरी फर्के रावनेशू यही कट घरामा उबीना केवल अफाली एको फुल्ले पनी नया बोट र नया फुल्ल को जन्वा दीन शक्छा बनना केवल अफाली एको फुल्ले पनी नया बोट र नया फुल्ल को जन्वा दीन शक्छा बनना धन्यवाद